अच्छे गुरु जी ये लव पॉडेल हैं, इनका नाम मैं पढ़नी बारा हाच्छे से, इन्हों ने ये पुछा है कि हमारे यहां सनातन परंपरा में स्पेस और टाइम का कंसेप्ट क्या है, कैसा कंसेप्ट है? बात ही हमारे दिक और काल को न्याय ने भी, वैशे शिखने भी, जैन धरम ने भी, इस दिक माने स्पेस, और टाइम माने, यानि समय माने काल माने, तो सब ने इसको एक पदार्स माना है, दर्वे रूप है, और पदार्स का मतलब ही है, कि ये संसार को निर्मान करने वाला एक सब चीजें जिसके अंदर समाविष्ट हो जाती हैं, सब चीजें जिसके अंदर करके इकठी हो जाती हैं, सारी घटनाएं जिसके अंदर घटित होती हैं, उसको हमारे हैं कहा कि यह स्पेस है, इस्पेस एक ऐसी चीज है, जिसके अंदर सब चीज घटित होती है, और इसी तरह काल को यह माना है कि काल का कहां से आरम हुआ, जैसे आजकल तो लोग यह कहते हैं कि घटना का होना, वाइट है कि घटना का होना, एक घटना और दूसरी घटना के बीच का जो समय है, वो काल को टाइम कहलाता है, घटना होनी बंद हो जाए, तो टाइम नहीं रहेगा, खत्म हो तो पहले time होना चाहिए, जिस चीज के अंदर कोई हो रहा है तो vacuum नहीं होगा वह बलके कोई चीज होगी, तो हमारे हां time को और space को सभी नहीं है, लेकिन हमारे हां शंकराचारी यह कहते हैं, कि ना space है न time है, brahma यह brahm है, सारा का सारा, the infinite, उस infinite में ना यो space होती है, ना time होता है, तो space और time जो है, वो continuum, वो एक ऐसी चीज है जिनका अस्तित्व कुछ नहीं है, लेकिन लोकिक दृस्ट्री से, हम परमार्तिक दृस्टी से space time क लेकिन सांसारी इध्यष्टी से वह वही मानते हैं जो न्याय और बैसेशी मानते हैं कि टाइम के अंदर ही सारी घटनाओं को चलाता है। तो हमारे हैं इस पेस्ट टाइम को पदार्थ माना गया, दर्व माना गया है, दर्व माने संसार के constituent element में माना गया है, यह हमारा सारा, इसके बारे में हम विशार से पढ़ना चाहें, तो किसी भी गरंथ में पढ़ सकते हैं, चाहे ऐसा नियाये ले ले ले, चाहे बैसे मिल जाएगा कि टाइम काल जो है वही काल चक्र के अंदर ही सारी घटनाएं हो रही है जो घटनाओं का करम है सारी घटनाएं है उसके लिए उस चक्र को कहते है काल चक्र और यह काल चक्र अना दिये कब से काल शुरू हुआ जब से दुनिया शुरू हुआ जब से दुनिया श नहीं थी इसलिए ब्रह्म को उन्होंने का कि ब्रह्म अकाल है वो टाइम के ब्योंड है टाइम से पहले जब टाइम नहीं था चक्र नहीं था काल चक्र तब भी ब्रह्म था तो ब्रह्म का मतलब दी इंफिनिट जो इंफिनिट है उसका कई बिगनिंग नहीं है एंड नहीं है इसलिए वो कोई temporal category, कोई time का शब्द उसके उपर लागू नहीं कह जा सकता, ब्रह्म से पहले कौन था, तो हम कहेंगे तुम्हारा शब्दी मूर्ख सा फॉर्ण है, क्योंकि जो infinite है उससे पहले कुछ चीज नहीं होती, और जो infinite है उसके बाद में कुछ चीज नहीं होती, तो temporal शब्दी जो लागू कर देते हैं, तो हम लेंगुज ही गलती उज़ कर रहे हैं, तो यह लेंगुज का परस्णा जाता है, क्योंकि इंफिनिटी का कोई logic नहीं है, और finite को चलाने वाला सारा time है, time चला रहा है, उसके अंदर गटना है हो रही है, और जहां गटना है, गट हम अंद स सब्कार में एकार प्रोंड़ मेंगरना हही है, और tenth